गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम नेक्स्ट चैप्टर जो है, जिसका नाम है Transportation एंड Tourism उसके बारे में पढ़ेंगे। इस चैप्टर में हम राजस्थान के मेजर Tourism सेंटर जो हैं, उनके बारे में पढ़ेंगे। अगर हमें सोशल और इकोनॉमिकल डेवलपमेंट चाहिए किसी भी रीजन का तो उसके अंदर Transportation भी अच्छा होना चाहिए। अगर हमारा Transportation अच्छा होगा तो हम पब्लिकली से अच्छे जुड़ पाएँगे। Transportation किसके माध्यम से कर सकते हैं हम? रोडवेज के माध्यम से, रेलवे के माध्यम से, एयरवेज़ के माध्यम से, ठीक है। और जैसे कि आप लोग जानते ही हो कि पाइपलाइन के माध्यम से भी हम Transportation करते हैं, जैसे हमारे पेट्रोल वगैरह जो आते हैं, पेट्रोल है, गैसेस है, ठीक है। अगर मैं रेल Transportation की बात करूँ तो ये सस्ता और आइडियल मीन्स ऑफ Transportation है। सस्ता भी है और अच्छा भी है, क्योंकि इसके अंदर आप आराम से कहीं भी जा सकते हो, लंबी दूरी तय कर सकते हो ना। और अगर पहली ट्रेन की बात करूँ भारत में तो 1853 यानी अठारह में चली थी मुंबई से ठाणे के बीच में, महाराष्ट्र में। और राजस्थान की बात करूँ तो बांदीकुई से लेकर आगरा फोर्ट तक अठारह में, 1874, है ना। और अगर हम हमारे राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में लगभग सिक्स थाउजेंड, छः हज़ार किलोमीटर लंबी ट्रेन लाइंस हैं और दो जोन हैं हमारे राजस्थान में रेलवे जोन्स, एक नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे जोन और दूसरा है वेस्ट सेंट्रल रेलवे जोन। इसके अलावा पाँच डिवीज़न है हमारे पास, जयपुर, बीकानेर, जोधपुर, अजमेर और कोटा। आ, दो जोन्स हैं, फाइव डिवीज़न है, है ना। उसके अलावा हम बात करें नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे है जो सबसे बिजिएस्ट है, जो हमारे राजस्थान में गुजरती है और इसका जो हेड ऑफिस है वो जयपुर में है, ठीक है। और हम इसको आगे बढ़ाते हुए बात करते हैं अगर मेट्रो रेलवे सर्विस की तो जयपुर में 2015 में स्टार्ट हो गई थी, 2015 जून 2015 में स्टार्ट हुई। फिर आता है एयर Transportation। एयर Transportation की अगर मैं बात करूं तो ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है और लेकिन फास्टेस्ट भी है। सबसे जल्दी अगर कोई ट्रांसपोर्ट चीज़ होती है तो वो एयर से होती है ना। राजस्थान में अगर मैं बात करूं एयरपोर्ट की तो हमारा सबसे बड़ा और busiest international airport Sanganer airport Jaipur में है। उसके बाद महाराणा प्रताप एयरपोर्ट डाबोक उदयपुर में है। अ, अगर जोधपुर की बात करूं तो यहाँ सिविल और मिलिट्री इंपॉर्टेंस की दृष्टि से एक एयरपोर्ट बना हुआ है। अलग-अलग एयरपोर्ट भी हमारे जैसे किशन नगर सॉरी किशनगढ़, अजमेर, जैसलमेर, बीकानेर और कोटा के अंदर भी हमारे एयरपोर्ट बने हुए हैं। अब अगर मैं टूरिज्म कहते किसे इसकी बात करूँ तो होता है एक जगह से दूसरी जगह जाना टूरिज्म कहलाता है। Travelling from one place to another is called tourism. एक जगह से दूसरी जगह जाना टूरिज्म कहलाया, कहलाता है, सॉरी, ठीक है। और पीपल, लोग जो हैं बहुत अलग-अलग उद्देश्यों से, बहुत अलग-अलग चीज़ों से ट्रैवल करते हैं। कुछ इंटरटेनमेंट के लिए करते हैं, कुछ नेचुरल ब्यूटी देखने के लिए करते हैं, ठीक है, कुछ हिस्टोरिकल प्लेस देखने के लिए करते हैं, कुछ कल्चरल के लिए करते हैं, कुछ धार्मिक यात्राएं जाते हैं, कुछ गेम्स, कुछ बिजनेस के लिए और कुछ थोड़ा साइंटिफिक रिसर्च के लिए। अलग-अलग उद्देश्यों से लोग क्या करते हैं, टूर, एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करते हैं, है ना। और अगर मैं बात करूँ अपने राजस्थान की, तो Rajasthan world famous tourism point है। कहते हैं हर तीसरा विदेशी राजस्थान आता है। तो आप देख लो राजस्थान की अहमियत क्या है, है ना। राजस्थान में क्या है, काम एंड क्वाइट, बिल्कुल शांत झीलें हैं, hot and cool Thar desert, दिन में गर्म और रात को सबसे ठंडा desert, kinds of world life, तरह तरह की वर्ल्ड लाइफ है हमारे, बड़े बड़े फॉरेस्ट हैं, टेम्पल्स हैं, कब्र हैं, मेले हैं, कल्चरल डाइवर्सिटी है, जिनके बारे में हम आगे इस चैप्टर में पढ़ेंगे। अब टूरिज्म से हमें क्या फ़ायदा है? देखो, टूरिज्म से एक फ़ायदा तो ये है कि बाहर के लोग हमारे पास आएंगे तो हमारी जो पर कैपिटा इनकम है उसमें इजाफा होगा, यहाँ के लोगों को रोज़गार मिलेगा। इस तरीके से काफ़ी फ़ायदा है। उसके बाद हम पढ़ते हैं आगे का चैप्टर, ठीक है। अब हम हमारे गांव, हमारे गांवों को देखें तो प्रधानमंत्री विलेज रोड स्कीम या प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के माध्यम से हमने प्रत्येक गांव को सड़क के माध्यम से जोड़ दिया था। ये अटल बिहारी वाजपेयी जी की अच्छी योजना थी जिसके माध्यम से हर गांव को हम सड़क के माध्यम से जोड़ने में कामयाब रहे थे, ठीक है। उसके बाद आप एक मैप देख पा रहे हो आपकी स्क्रीन के ऊपर, जो पूरा का पूरा राजस्थान है, जिसमें हम अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट के बारे में देख पा रहे हैं, ठीक है, कहाँ कौन सा टूरिस्ट स्पॉट है राजस्थान में। फिर मैं बात करता हूँ tourist spot of historical importance. अगर मैं आर आर्कियोलॉजिस्ट पॉइंट से बात करूँ तो हमारे राजस्थान के अंदर कालीबंगा, जो कि पीलीबंगा हनुमानगढ़ में पड़ती है, एक इम्पोर्टेंट प्लेसेस है। आहर जो उदयपुर में है, इम्पोर्टेंट पैलेस है। बैराठ जयपुर में है, गणेश्वर सीकर में है। ये बड़ी बड़ी फेमस प्लेसेस है। हवा महल, ठीक है, आ, ये आमेर में है, आमेर जयपुर में। जंतर मंतर जयपुर में है। विक्ट्री पिलर, जिसको विजय स्तंभ के नाम से भी जानते हैं, ये चित्तौड़गढ़ में है। उसके बाद हम कुंभलगढ़ फोर्ट की बात करें जो राजसमंद में है, मेहरानगढ़ फोर्ट की बात करें जो जोधपुर में है, सोनारगढ़ फोर्ट की बात करें जो जैसलमेर में है, रणथंभौर फोर्ट की बात करें जो सवाई माधोपुर में है, गागरोन फोर्ट की बात करें जो झालावाड़ में है, सिटी प्लेस जयपुर और उदयपुर दोनों में है। ठीक है, ये हमारे आर्कियोलॉजिकल या हिस्ट्रिकल इंपॉर्टेंस के आधार पे बड़े-बड़े टूरिस्ट स्पॉट हैं। फिर मैं बात करूँ geo geographically and natural tourist places की अगर मैं बात करूँ तो उसमें बहुत सारे प्लेसेस आते हैं, जैसे जयसमंद है, फतेह सागर है, पिछोला है, उदय सागर है। ये लेक हैं जो राजस्थान में बड़ी इंपॉर्टेंट लेक है। नक्की लेक की बात करूँ जो माउंट आबू में है, पुष्कर लेक की बात करूँ जो अजमेर में है, राजसमंद के अंदर राजसमंद लेक है, मेनाल वाटरफॉल चित्तौड़गढ़ में है। ठीक है, अ, फिर मैं बात करूँ ये अपने मिट्टी का बना हुआ बहुत फेमस किला जैसलमेर का अपना रणथंभौर नेशनल पार्क सवाई माधोपुर में है, सरिस्का टाइगर रिजर्व कहाँ है, अलवर में है, केवलादेव नेशनल पार्क जिसको केवलादेव घना पक्षी विहार भी कहते हैं भरतपुर में है, national desert park sanctuary Jaisalmer में और बाड़मेर में है, national Chambal sanctuary and Chambal reserve river कहाँ है, कोटा में है। ये हमारे जियोग्राफिकली और नेचुरल रिसोर्सेज के आधार पे प्रमुख टूरिस्ट प्लेसेस हैं। फिर मैं रिलीजियस टूरिस्ट पैलेसों की बात अगर करूँ, ब्रह्मा जी का टेंपल जो कहा जाता है एकमात्र टेंपल है, पुष्कर अजमेर में है। हाँ जी, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह अजमेर में है, कपिल सरोवर जो कि कोलायत बीकानेर में है, बाबा रामदेव टेंपल रामदेवरा जैसलमेर में है, श्री नाथ जी टेंपल नाथद्वारा में है जो कि राजसमंद में है, एकलिंग जी टेंपल उदयपुर में है, गोविंद देव जी टेंपल जयपुर में है, करनी माता टेंपल देशनोक बीकानेर में है, श्री त्रिपुरा सुंदरी टेंपल तलवाड़ा बांसवाड़ा में है, श्री महावीर जी टेंपल स्वाई श्री महावीर करौली में है, मेहंदीपुर बालाजी मंदिर मेहंदीपुर करौली में है, अंबिका माता टेंपल जगत उदयपुर में है, सालासर बालाजी मंदिर सालासर चूरू में है, लक्ष्मी नारायण टेंपल बिरला मंदिर जयपुर में है। ठीक है, ये हमारे रिलीजियस प्लेसेस हैं बड़े-बड़े राजस्थान के अंदर। फिर मैं ऋषभदेव टेंपल की बात करूँ जो उदयपुर में है, रणकपुर टेंपल पाली और देलवाड़ा में है, जैन टेंपल सिरोही में है। ये हमारे ऑल्सो ऐसे प्लेसेस हैं टूरिस्ट को जो अट्रैक्ट करते हैं अपनी तरफ। ठीक है, Tourism डेवलपमेंट के साथ साथ हमें फैसिलिटी भी बढ़ाई है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा Tourism हमारे स्टेट की तरफ आए। उसके लिए एक डिपार्टमेंट बनाया गया था जिसका नाम रखा गया था rajasthan Tourism Development Corporation, यानी कि RTDC।
और उसका स्लोगन है पधारो म्हारे देश, जिसका मतलब होता है welcome to our country, welcome to Rajasthan. ठीक है, और इसके स्लोगन जैसा कि मैंने बताया, पधारो म्हारे देश। ठीक है, और एक अलावा इसके अलावा एक लग्जरी ट्रेन भी चलाई गई है, प्लेस ऑन व्हील्स, जो हाई क्लास कंफर्ट ट्रेन है, जिसके अंदर हमें सब कुछ हाई क्लास मिलता है राजा महाराजों की तरह, जो दिल्ली से चलते हुए जोधपुर, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, जयपुर, सवाईमाधोपुर, जैसलमेर, भरतपुर होते हुए लास्ट में वो मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की तरफ निकल जाती है। इस ट्रेन के माध्यम से भी हमारे काफ़ी Tourism बढ़ा है। इम्पोर्टेंट कल्चरल फेस्टिवल की अगर मैं बात करूँ, सांस्कृतिक जो कार्यक्रम होते हैं, जो मेले लगते हैं, उनकी बात अगर करूँ मैं, तो कैमल फेस्टिवल बीकानेर में लगता है, डेजर्ट फेस्टिवल जैसलमेर में लगता है, काइट फेस्टिवल जयपुर में लगता है, ठीक है, और कुंभलगढ़ फेयर राजसमंद में लगता है, मेवाड़ फेस्टिवल जोधपुर में लगता है, सॉरी मारवाड़ फेस्टिवल जोधपुर में लगता है, मेवाड़ फेस्टिवल उदयपुर में लगता है। यहाँ बहुत सारे फेस्टिवल्स लगते हैं। उसके बाद आप अपनी स्क्रीन पे कुछ क्वेश्चन देख पा रहे हो, वो भी कर लेते हैं साथ ही। क्वेश्चन है, in which district was the was the metro rail develop in Rajasthan. Rajasthan के कौन से शहर में मेट्रो रेल डेवलप है? तो ऑप्शन आप देख पा रहे हो, इसमें ऑप्शन सही है Jaipur. In which district is Jaisamand lake situated? कौन से जिले के अंदर जयसमंद झील है? तो इसका राइट आंसर है उदयपुर। अगला क्वेश्चन है, which of these means of transportation is the mostly highly developed in Rajasthan? कौन सा transportation का साधन है जो राजस्थान में सबसे ज़्यादा विकसित हुआ है? तो ऑप्शन बी रोडवेज, सड़क माध्यम। अगला क्वेश्चन आता है, the first train service was started in Rajasthan between. Rajasthan में पहली ट्रेन कहाँ स्टार्ट की गई? ठीक है, तो इसका आंसर आता है Bundi Bandikui to Agra fort, Bandikui to Agra fort.
The city in Rajasthan does not have an airport. Rajasthan का ऐसा शहर जिसमें कोई एयरपोर्ट नहीं है, तो आपका ऑप्शन सही होगा श्री गंगानगर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Gagron fort is located in. Gagron fort कौन से जिले में है? ठीक है, गागरोन फोर्ट कौन से जिले में है? तो इसका आंसर सही होगा झालावाड़। क्या होगा आंसर सही? झालावाड़। ठीक है, Menal waterfall is located in. Menal waterfall जो है वो कौन से जिले में है? तो इसका आंसर सही होगा चित्तौड़गढ़ में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Eklingji temple is situated in. Eklingji का टेम्पल कौन से जिले के अंदर है? तो उसका आंसर सही होगा उदयपुर। ठीक है, तो ये थे हमारे आज के चैप्टर के क्वेश्चन जिनको हमने डील किया और होप सो आप लोगों को अच्छे से समझ आया होगा। ठीक है, उसके अलावा एक और स्क्रीनशॉट डाल रहा हूँ जिसमें आप national highway, state highway, metro rail और नेशनल पार्क के बारे में देख पा रहे हो। Thank you.